Hello and welcome to Jobs Creator. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं Jkssb_Patwari का सॉल्व्ड पेपर। दोस्तों आपको पता है कि अभी अभी जो जेकेएसएसबी द्वारा जो रिसेंटली एडवर्टाइज पोस्ट हैं पटवारी की, तो डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में ये पोस्ट एडवर्टाइज की गई हैं। यहाँ पर अगर देखा जाए पेपर का पैटर्न, आपका जो Jkssb_Patwari का पैटर्न रहेगा वो रहेगा टोटल मार्क्स आपके 150 रहेंगे और टाइम अलॉटेड रहेगा 2 आवर्स एंड 30 मिनट्स। तो यहाँ पर आपको अगर यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर दो पार्ट्स रहेंगे total, part 1 and part 2। Part 1 comprise करेगा multiple choice questions of 100 marks और पार्ट 2 कंप्राइज करेगा Urdu portion of descriptive nature of 50 marks. तो यहाँ पर जो कैंडिडेट्स रहेंगे जो कि, अ, कम्पीट कर रहे होंगे ओपन मेरिट में, उनको मिनिमम मार्क्स की रिक्वायरमेंट रहेगी, 40% मार्क्स उनको एटलीस्ट आने ही चाहिए। और जो अदर कैटेगरीज के, के जो कैंडिडेट्स हैं जो कि कम्पीट कर रहे होंगे उनको 35% मार्क्स तो इस पेपर में लाने ही पड़ेंगे। तो यहाँ पर जो दोनों सेक्शंस होंगी दोनों कंपलसरी रहेंगी और 0.25 मार्क्स की नेगेटिव मार्किंग रहेगी हर एक रॉन्ग आंसर के लिए फॉर पार्ट 1। तो दोस्तों आज के इस पेपर में हम करेंगे सिर्फ पार्ट 1 के बारे में। पार्ट 2 जो है जिसमें 50 मार्क्स आएंगे उर्दू के, वो आप क्योंकि वो डिस्क्रिप्टिव नेचर का रहेगा तो वो आप खुद से कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पार्ट 1 जो Jkssb_Patwari का सॉल्व्ड पेपर है। क्वेश्चन नंबर 1 से हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों Jkssb_Patwari का जो सॉल्व्ड पेपर है, यहाँ पर आपको पता है कि इसमें टोटल जो सेक्शंस रहेंगी 5 मेन सेक्शंस रहेंगी। तो चलिए हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे general knowledge and current affairs से, जो कि आपका 30 मार्क्स का यहाँ पर आएगा इस सेक्शन में से Jkssb_Patwari के सिलेबस में। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। Which state government has constituted a commission to protect the constitutional right of tribal communities? दोस्तों इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि कौन सी स्टेट की गवर्नमेंट ने एक कॉन्स्टिट्यूशन, अ, कॉन्स्टिट्यूट की है कमेटी ताकि वो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स जो हैं ट्राइबल कम्युनिटीज़ के वो प्रोटेक्ट कर सके। उड़ीसा की गवर्नमेंट है या फिर मध्य प्रदेश की स्टेट गवर्नमेंट ने ये डिसीजन लिया है या फिर गुजरात या फिर छत्तीसगढ़, आपको इसका आंसर बताना है। इसका सही आंसर है गुजरात ने ये फैसला लिया है एक कमीशन को कॉन्स्टिट्यूट करने का, जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स जो रहेंगे ट्राइबल कम्युनिटीज़ के उसको प्रोटेक्ट करने का काम करेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Question number 2, India has extended medical assistance worth US dollar 1 million to which country? तो किसको इंडिया ने मेडिकल असिस्टेंस दिया है, किस कंट्री को? 1 million US dollar, Maldives, North Korea, Taiwan या फिर साउथ कोरिया। दोस्तों इसका सही आंसर है नॉर्थ कोरिया, जिसको अभी अभी इंडिया ने यूएस डॉलर 1 मिलियन की हेल्प की है मेडिकल ग्राउंड्स पे।
Question number three, Michael Martin recently took charge as a prime minister of which country? तो माइकल मार्टिन अभी अभी जो प्राइम मिनिस्टर बने हैं किस कंट्री के वो प्राइम मिनिस्टर हैं आपको बताना है। आयरलैंड, फ्रांस, रशिया या फिर जर्मनी। दोस्तों ये प्राइम मिनिस्टर बने हैं आयरलैंड के। Question number four, what is the name of typhoon that hit North Korea recently? अभी जो नॉर्थ कोरिया में टाइफून आया था तो उसका नाम क्या था? मेसक, लीसा, कैम्फीन या फिर हाइशीन। तो आपको ये आंसर बताना है, जल्दी से आप इसका आंसर बता दीजिए। इसका सही आंसर है मेसक, A option. Question number five की तरफ मूव करते हैं। The European Union has recently imposed sanctions against which country? यहाँ पर आपको बताना है कि यूरोपियन यूनियन जो है उसने अभी रिसेंटली सैंक्शंस इंपोज की हैं किसी कंट्री पे, उसका नाम आपको बताना है। तो अजरबैजान, ईरान, इराक या फिर बेलारूस, इनमें से किस कंट्री पर अभी जो सैंक्शंस लगाई हुई हैं यूरोपियन यूनियन ने? दोस्तों इसका सही आंसर है अभी अभी जो बेलारूस कंट्री है उसके ऊपर यूरोपियन यूनियन ने सैंक्शंस लगाई हुई हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ मूव करते हैं। What is Ceres that was referred to in a recent study by the NASA? आपको बताना है कि नासा की जो भी रिसेंट स्टडी में सीरस यहाँ पर डिस्कवर किया गया है वो क्या है? Asteroid, dwarf planet, black hole या फिर कोमेट। यहाँ पर ब्लैक होल की स्पेलिंग गलत है, H O L E black hole. तो यहाँ पर आपको बताना है कि सीरस क्या है। दोस्तों ये एक ड्वार्फ प्लेनेट है। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ मूव करते हैं। What is the name of potential COVID nineteen vaccine to be developed by Indian Council of Medical Research? I C M R ने जो अभी कोविड नाइन्टीन की पोटेंशियल जो वैक्सीन है वो जो निकाली है उसका नाम क्या है? कोविडिन, कोवैक्सीन, कोमेडिन या फिर को रिसर्च। आपको पता है, आपने वैक्सीन लगाई भी होगी, तो उसका नाम है जो आई सी एम आर ने बनाई है वो है कोवैक्सीन। बी ऑप्शन इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर एट की तरफ मूव करते हैं। Which technology company release the security end point threat report 2019? तो यहाँ पर किस टेक्नोलॉजी कंपनी ने अभी जो सिक्योरिटी एंड पॉइंट थ्रेट ये एक रिपोर्ट दी है इन्होंने 2019 में इन्होंने ये रिलीज की थी। गूगल, माइक्रोसॉफ्ट, अमेजोन या फिर एप्पल। तो यहाँ पर ये जो रिपोर्ट है ये दी है माइक्रोसॉफ्ट ने। Question number nine, the Shirui National Park is located in which state? Shirui National Park कहाँ पे है? मणिपुर, गोवा, केरला या फिर हिमाचल प्रदेश। दोस्तों ये है मणिपुर में। Question number ten, in which year Environment Protection Act was enacted? Environment Protection Act किस ईयर में इनेक्ट हुआ था? 1976, 86, 89 या फिर 76। दोस्तों एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट आया था एटीन 1986 में। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Which among the following fertilizers at least likely to affect the soil pH. तो इनमें से कौन सा ऐसा फर्टिलाइजर है जिसका इस्तेमाल हम कर सकते हैं और वो जो हमारी मिट्टी है, मिट्टी रहती है उसका पीएच को वो चेंज कर सकता है, अफेक्ट कर सकता है। तो इनमें से कौन सा ऐसा फर्टिलाइजर है आपको बताना है। Urea, rock phosphate, muriate of potash या फिर अमोनिया। तो बहुत ही यहाँ पर इसका आंसर आपको बताना है। दोस्तों आपको पता होगा कि यहाँ पर जो इसका आंसर रहेगा यूरिया, रॉक फॉस्फेट, अमोनिया ये तो इस्तेमाल होते हैं as a fertilizer, but muriate of potash इसमें एबिलिटी होती है कि सॉइल के पीएच को वो अफेक्ट कर सकता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की तरफ मूव करते हैं। Which of the following institutions was not founded by Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi ने इनमें से कौन सा इंस्टीट्यूशन फाउंड नहीं किया था? साबरमती आश्रम, सेवाग्राम आश्रम, विश्व भारती या फिर फोइनिक्स आश्रम। तो इनमें से कौन सा महात्मा गांधी जी ने फाउंड नहीं किया है, इनमें से कौन सा इंस्टीट्यूशन है आपको बताना है। विश्व भारती जो है महात्मा गांधी जी ने फाउंड नहीं किया था, बाकी तीनों जो है महात्मा गांधी ने ये इंस्टीट्यूशंस जो है बनाए हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ मूव करते हैं। Who was the viceroy of India at the time of Jallianwala Bagh massacre. तो जलियांवाला बाग मैसेकर जब हुआ था नाइनटीन नाइनटीन में, तो उस टाइम पे इंडिया का वाइसरॉय कौन था? Lord Irwin, Lord Chelmsford, Lord Hardinge या फिर लॉर्ड कर्जन। दोस्तों इसका सही आंसर है लॉर्ड चेल्म्सफोर्ड, बी ऑप्शन इसका सही आंसर है। दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Question number fourteen, which of the following was a revolutionary who later turned into a yogi and a philosopher. इनमें से कौन सा ऐसा रिवोल्यूशनरी जो था, जो कि क्रांतिकारी था, बाद में वो योगी और फिलोसोफर बन गया था? लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, अरबिंदो घोष या फिर अगार कारा। तो आपको पता है कि जो जो क्रांतिकारी बाद में योगी बन गया था और फिलोसोफर बन गया था वो थे अरबिंदो घोष। इन्होंने अपना एक अलग से आश्रम बना लिया था। अगले अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Question number fifteen, in context with the macro economics Phillips curve is the relationship between the rates of. तो यहाँ पर आपको बताना है कि मैक्रो इकोनॉमिक्स के कॉन्टेक्स्ट में अगर देखा जाए तो फिलिप्स कर्व जो है वो क्या होता है, किस दो क्वांटिटीज़ के बीच में ये रिलेशनशिप रहता है। In the rates between the rates of unemployment and exempt rate, unemployment and inflation, unemployment and demand या फिर अनएम्प्लॉयमेंट एंड पॉवर्टी। दोस्तों इसका सही आंसर है unemployment and inflation, B option. Question number sixteen की तरफ मूव करते हैं। The stock market deals in, stock market किस में डील करता है? Only short term securities, only long term securities, both A and B या फिर ओनली सिक्योर्ड बॉन्ड्स। तो शॉर्ट स्टॉक मार्केट जो होता है वो डील करता है हमेशा से जो लॉन्ग टर्म सिक्योरिटीज़ होती हैं उनमें ही ये डील करता है, शॉर्ट टर्म सिक्योरिटीज़ में ज़्यादा ये डील नहीं करता है स्टॉक मार्केट। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में मूव करते हैं। Revenue neutral rate is a component of which of the following taxes in India. Revenue neutral rate किस टैक्सेस का इनमें से कंपोनेंट है? गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स का कंपोनेंट है, इनकम टैक्स का कंपोनेंट है, कस्टम्स टैक्स का कंपोनेंट है या फिर एक्साइज ड्यूटी का कंपोनेंट है रेवेन्यू न्यूट्रल रेट। दोस्तों इसका सही आंसर है goods and services tax GST का ये कंपोनेंट है revenue neutral rate. Question number 17 का ए ऑप्शन सही आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करेंगे दोस्तों। Sangai festival is organised in, Sangai festival कहाँ पे ऑर्गेनाइज होता है? मणिपुर, आसाम, बिहार या फिर नागालैंड? तो संघाई फेस्टिवल ऑर्गेनाइज होता है मणिपुर में। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए, हमारा टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर आपको सभी मॉक टेस्ट की पीडीएफ मिल जाएंगी। तो पटवारी का जो ये पेपर है जेकेएसएसबी का, ये भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर ही मिलेगा, तो वहाँ पर जाके आप ज्वाइन करें टेलीग्राम चैनल को। आप डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको मिल जाएगा, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 की तरफ। Which among the following Mughal painters is credited for painting Siberian crane and the dodo for the first time? तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा मुगल पेंटर था जिसने, जिसको क्रेडिट दिया जाता है कि उसने सबसे पहले साइबेरियन क्रेन, ये जो है, ये जो बर्ड्स हैं डोडो और साइबेरियन क्रेन, इनको सबसे पहले इसने पेंट किया था। उस्ताद मंसूर, बिशन दास, फारूक बेग, अबा अबू अल हसन। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 19 का जो सही आंसर है वो है उस्ताद मंसूर, ए ऑप्शन। ये मुगल पेंटर जो थे इन्होंने सबसे पहले साइबेरियन क्रेन और डोडो की पेंटिंग बनाई थी। दोस्तों question number 20, who among of the following poets used to write the Urdu ghazal with the poet with the pen name Asad? Asad के नाम से कौन सा ऐसा उर्दू का पोइट जो थे वो उर्दू गज़ल लिखते थे? पेन नेम अंडर जो अज़ा असद का नाम था उन्होंने एक पेन नेम के तौर पे लिया हुआ था और उसी नेम के अंडर वो गज़ल्स लिखते थे उर्दू में। मिर्ज़ा गालिब, दुष्यंत, मीर ताकी मीर या फिर आमिर खुसरो। तो इसमें से आपको आंसर बताना है। सही आंसर है मिर्ज़ा गालिब जो है as a pen name Asad के नाम से ये उर्दू गज़ल लिखा करते थे। क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ मूव करते हैं। The Barak valley of Assam is famous for the cultivation of which crop? Barak valley Assam की किस क्रॉप के लिए सबसे ज़्यादा फेमस है? Oil palm, tea, sugar cane या फिर कॉफ़ी? तो यहाँ पर जो इसका सही आंसर है वो है बराक वैली जो है शुगर केन के लिए ज़्यादा फेमस है। क्वेश्चन नंबर 22 की तरफ मूव करते हैं। The tea plantation requires rainfall of, tea plantation के लिए कितना रेनफॉल रिक्वायरमेंट रहती है?
यहाँ पर 150 से लेकर 250 सेंटीमीटर की रेनफॉल हमें चाहिए होती है टी प्लांटेशन करने के लिए। क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ मूव करते हैं। Which of the following recently made seventeenth zone of Indian railways. यहाँ पर आपको बताना है कि अभी जो है रिसेंटली सेवनटीन्थ जोन जो है इंडियन रेलवेज की वो कौन सी बनी है। Metro rail in Kolkata, South Central Railway, North Central Railway या फिर नॉर्थ फ्रंटियर। तो इसका सही आंसर जो है क्वेश्चन नंबर 23 का वो है metro rail in Kolkata, A option इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ मूव करते हैं। Which of the following nation national highway connects the four metro cities in India? Delhi, Mumbai, Kolkata and Chennai. इनमें से कौन सा नेशनल हाईवे चार मेट्रो सिटीज़ को कनेक्ट करता है? दिल्ली, मुंबई, कोलकाता और चेन्नई को। National highway 44, national highway 47A, golden quadrilateral या फिर north south corridor of NHDP। इसका सही आंसर है गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, इनको कनेक्ट करता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था ये। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Question number 25, which state of India have the lowest and highest infant mortality rate respectively? यहाँ पर आपको बताना है कि इनमें से कौन सी इंडिया की ऐसी स्टेट है जहाँ पर लोवेस्ट और हाईएस्ट इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट रहता है। लोवेस्ट कौन सी स्टेट है और हाईएस्ट भी आपको वो बतानी है कि कहाँ पर इन्फेंट मोर्टेलिटी, मोर्टेलिटी रेट जो होता है, जो छोटे बच्चों का, को की जो मरने की संख्या है वो बहुत हाई रहती है और लो भी रहती है। कहाँ पे ऐसा होता है? लोवेस्ट और हाईएस्ट आपको बतानी है। पहला यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है केरला और बिहार, दूसरा है उड़ीसा और Jharkhand, third is Goa and Madhya Pradesh and fourth one is Maharashtra and Uttar Pradesh. तो इसमें से आपको आंसर बताना है दोस्तों। इसका सही आंसर है गोवा। यहाँ पर सबसे लोवेस्ट इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है और हाईएस्ट है मध्य प्रदेश में। सी ऑप्शन इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ मूव करते हैं। According to census 2011 how much was the total fertility rate in India. यहाँ पर आपको बताना है कि अकॉर्डिंग टू सेंसस, सेंसस 2011 के हिसाब से यहाँ पर आपको बताना है कि टोटल फर्टिलिटी रेट कितना था इंडिया का। फर्टिलिटी रेट आपको बताना है 2.4, 3.1, 2.6 या फिर 3.0। फर्टिलिटी रेट वहाँ पर 2011 के सेंसस के हिसाब से था 2.4। Question number 27, which of the following peninsular rivers is westward flowing? Westward flowing इनमें से कौन सी पेनिनसुलर रिवर है वेस्ट की तरफ जो मूव करती है? महानदी, गोदावरी, ताप्ती या फिर कावेरी। तो इनमें से जो नदी पेनिनसुलर रिवर जो कि वेस्ट की तरफ फ्लो करती है वो है ताप्ती, या फिर इसको ताप्ती भी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ मूव करते हैं। The fertile land between two rivers is called. यहाँ पर आपका आपको बताना है कि जो फर्टाइल लैंड रहता है दो रिवर्स के बीच में उसको हम क्या कहते हैं।
Drainage basin, watershed, doab या फिर लो लो लैंड और टेरेन। तो यहाँ पर आपको बताना कि फर्टाइल लैंड जो दो रिवर्स के बीच में रहता है वो क्या होता है, वो रहता है उसको हम कहते हैं डोब। सी ऑप्शन इसका सही आंसर है। Question number 29, Teesta forms a part of which major river system. Teesta जो नदी है ये किस रिवर सिस्टम का मेजर पार्ट है? Ganga river system, Krishna river system, Godavari river system या फिर ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम। तो यहाँ पर ये ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम जो है तीस्ता जो है इसी का ये पार्ट है। वेस्ट से ये आती है और ब्रह्मपुत्रा में जो है अरुणाचल प्रदेश जो से वहाँ से जो आती है और फिर वहाँ पे बांग्लादेश में तीस्ता नदी जो है ब्रह्मपुत्रा के साथ मिल जाती है। तो ये एक मेजर रिवर सिस्टम का पार्ट है, ब्रह्मपुत्रा रिवर सिस्टम का पार्ट है तीस्ता रिवर। क्वेश्चन नंबर थर्टी की तरफ मूव करते हैं। Port Blair is situated in, Port Blair कहाँ पे है? North Andaman, South Andaman, Middle Andaman या फिर लिटिल अंडमान। तो पोर्ट ब्लेयर, ये हमारा जो ये पोर्ट है ब्लेयर, ये कहाँ पे सिचुएटेड है यहाँ पर आपको बताना है। सही आंसर है साउथ अंडमान। साउथ में, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में, अंडमान में यहाँ पर साउथ में ये लोकेटेड है। तो दोस्तों हमारा पहला सेक्शन जो था GK and current affairs thirty marks का, वो हमारा कवर हो चुका है। इसमें इकोनॉमिक्स भी थोड़ी सी इन्वॉल्व की गई थी हमारे सिलेबस में पटवारी के, तो वो सारे उसी के हिसाब से ये मॉक पेपर बनाया गया है। I hope अभी तक आपने थर्टी में से बहुत ही ज़्यादा स्कोर अच्छा किया होगा, क्योंकि अगर आप फाइनेंस की या फिर सब इंस्पेक्टर की या फिर अगर आप असिस्टेंट रजिस्ट्रार की या डिफरेंट जो पोस्ट निकली हैं उनकी अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो ये पेपर आपके लिए बहुत ही ईजी रहेगा। यहाँ पर जो अगली सेक्शन है हमारी वो रहेगी GK with special reference to J and K UT, जो कि रहेगी ट्वेंटी मार्क्स की। यहाँ पर हम करते हैं पहला क्वेश्चन हमारा जो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन रहेगा। तो यहाँ पर पूछा गया है Kavyalankara was written in eighth century AD by. Kavyalankara किसने लिखी थी एट्थ सेंचुरी एडी में? मातृगुप्ता, आनंदवर्धना, भामह या फिर वामना। तो यहाँ पर काव्यालंकारा जो लिखी थी वो लिखी थी भामह ने। सी ऑप्शन इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू की तरफ मूव करते हैं। Which of the following states were conquered by Lalit Aditya. Lalit Aditya जो ग्रेट रूलर थे जे एंड के के, इन्होंने किस स्टेट को कॉन्कर कर लिया था? पंजाब, लद्दाख, कनौज या फिर ऑल ऑफ these. तो इसका सही आंसर है जो हमारे ललित आदित्य थे, इन्होंने इन सभी एरियाज पे अपनी कॉन्कर अपना कर लिया था, अपना अधिकार जमा लिया था, साम्राज्य इन्होंने बहुत ज़्यादा इसका फैलाव कर दिया था। तो ललित आदित्य जो है बहुत बड़े रूलर रहे हैं जम्मू कश्मीर के। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री की तरफ मूव करते हैं। Queen Dida who ruled Kashmir from nine eighty to one thousand three AD belonged to which dynasty. Queen Dida किस डायनेस्टी को बिलोंग करती थी?
जिन्होंने कश्मीर पर रूल किया था? Lohara dynasty, Deva dynasty, Shah Mir dynasty या फिर गुप्ता डायनेस्टी। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये, आपको इसका आंसर आता होगा। इसका सही आंसर है गुप्ता डायनेस्टी की ये थी। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर की तरफ मूव करते हैं। Who was the last Hindu ruler of Kashmir? Last Hindu ruler कौन थे कश्मीर के? सहदेव, उदयन देवा या फिर हर्षा या फिर भोजा। इसका सही आंसर है बी ऑप्शन उदयन देवा, ये लास्ट हिंदू रूलर थे कश्मीर के। Question number thirty five, what is the reason for the red colour of red soil? तो यहाँ पर आपको बताना कि रेड सॉइल जो होती है उसका रेड कलर किस कारण से होता है? फॉस्फेरिक एसिड के कारण से, ह्यूमस उसमें ज़्यादा होता है उसके कारण से, या फिर नाइट्रोजन के कारण से, या फिर आयरन के कारण से। तो जल्दी से आप चुन लीजिए। I hope आप सही आंसर चुनेंगे। इसका सही आंसर है आयरन, डी ऑप्शन आयरन की वजह से इसका कलर रेड हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की तरफ मूव करते हैं। Which of the following soil has air space and loosely packed? इनमें से कौन सी ऐसी सॉइल है जो कि जिसमें एयर स्पेसेस प्रेजेंट होती हैं, बहुत ही लूजली पैक्ड ये सॉइल रहती है? Sandy soil, clay soil, loamy soil या फिर ऑल ऑफ these. सही आंसर है सैंडी सॉइल जो होती है उसमें ज़्यादा एयर स्पेसेस रहती है और लूजली ये पैक्ड रहती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन हमारे पास है, where is located the National Institute of Aviation Management of Research? Aviation Management of Research का नेशनल इंस्टीट्यूट कहाँ पर लोकेटेड है? चेन्नई, दिल्ली, हैदराबाद या फिर मदुरई। तो कहाँ पर ये लोकेटेड है एविएशन मैनेजमेंट ऑफ रिसर्च का नेशनल इंस्टीट्यूट? ये लोकेटेड है दिल्ली में, यानी कि बी ऑप्शन इसका सही आंसर है। Question number thirty eight, where is located Indian Railway Coach Factory? Indian Railway Coach Factory कहाँ पर लोकेटेड है? वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु या फिर कर्नाटका। सही आंसर है वेस्ट बंगाल में Indian Railway Coach Factory located है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की तरफ मूव करते हैं दोस्तों। What are evergreen tropical और sub tropical forest called? Evergreen tropical और या फिर सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट को हम क्या कहते हैं? एवरग्रीन ट्रॉपिकल या फिर सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट को हम कहते हैं, यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, सवाना, जंगल, टेगा या फिर टुंड्रा। तो एवरग्रीन जो होता है वहाँ पर जिसमें ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट दोनों आते हैं उसको हम कहते हैं जंगल। बी ऑप्शन सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी की तरफ मूव करते हैं। What kind of animal did evolve from dinosaur? Dinosaur से कौन सा एनिमल इवॉल्व हुआ है? बर्ड्स, एनिमल्स, क्रेटेशियंस या फिर नन ऑफ the above. तो इनमें से सही आंसर है बर्ड्स जो हैं वो डायनासोर से इवॉल्व हुए हैं। दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Question number forty one, the pink headed duck falls under the category of. Pink headed duck इसकी कैटेगरी क्या है जो रेड डाटा बुक है उसके हिसाब से? Rare species, endemic species, extinct species या फिर वल्नरेबल स्पीशीज। तो इनमें से पिंक हेडेड हेडेड डक जो है ये किस कैटेगरी में आता है रेड डाटा बुक के हिसाब से? तो दोस्तों पिंक हेडेड डक जो है एक्सटिंक्ट स्पीशीज है।
अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 42 हमारे स्क्रीन के ऊपर आ, आ चुका है। क्वेश्चन नंबर 42 में आपको पूछा गया है Zanskar Nala is a tributary is of which river. Zanskar Nullah जो है ये आ, किस नदी की ट्रिब्यूटरी रहती है? इंदस, चिनाब, रावी या फिर तवी। तो दोस्तों ज़ंस्कार नुला जो ये ट्रिब्यूटरी रहती है ये रहती है इंदस रिवर की। क्वेश्चन नंबर 43 की तरफ मूव करते हैं। Tulbul navigation project was built on which lake. ये कहाँ पर ये प्रोजेक्ट लोकेटेड है, किस लेक पर है? Wular lake, Dal lake, Gangabal lake या फिर मानसबल लेक। दोस्तों इसका सही आंसर है वुलर लेक पर ये प्रोजेक्ट लोकेटेड यहाँ पर बिल्ट किया जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 44 की तरफ मूव करते हैं। Which river is also known as Suryaputri. Suryaputri किस रिवर को हम कहते हैं? तवी, रावी, चिनाब या फिर झेलम। बहुत ही सिंपल आंसर है इसका, तवी को हम सूर्यपुत्री भी कहते हैं हिंदू माइथोलॉजी के हिसाब से। क्वेश्चन नंबर 45 की तरफ मूव करते हैं। Kishan Ganga river originates from. Kishan Ganga river कहाँ से ओरिजिनेट करता है? ड्रिया माउंटेन, गुरेज वैली, पीर पंजाल या फिर मानसरोवर लेक। किशन गंगा रिवर जो है वो ओरिजिनेट करती है ड्रिया माउंटेन से। Question number 46, which place in J and K is known as Chhota Kashi. Chhota Kashi के नाम से जे एंड के में किसको, किस प्लेस को जाना जाता है? परमंडल, अवंतीपुर, बागे बहु और रघुनाथ। बहुत ही सिंपल सा आंसर है इसका, छोटा काशी हम परमंडल को कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 47 आपकी स्क्रीन के ऊपर आ चुका है। Which article of Indian constitution mention that to change the name area of any state और यूटी। इनमें से इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का कौन सा ऐसा आर्टिकल है जो कि change the name, name change कर सकता है, उसके हिसाब से हम नेम चेंज कर सकते हैं, एरिया जो है किसी स्टेट का वो हम बढ़ा और घटा सकते हैं या यूटी का। तो कौन से आर्टिकल के में, में ये मेंशन है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के? Article two thirty nine A, article three A, article three या फिर आर्टिकल 239 ए। तो बहुत ही सिंपल सा आंसर है, आर्टिकल 3 में ये मेंशन किया गया है। क्वेश्चन नंबर 48 की तरफ मूव करते हैं। Who appointed lieutenant governor of UT of J and K under which article. कौन अपॉइंट करता है लेफ्टिनेंट गवर्नर को जे एंड के यूटी के अगर देखा जाए तो, और ये किस आर्टिकल के अंडर आता है? तो यहाँ पर ऑप्शंस आपके पास दिए गए हैं, prime minister under, under article 239 A, chief minister under article thirty two thirty nine, president under article 239 या फिर both prime minister and president under two article 239 A. तो सही आंसर है प्रेसिडेंट जो है गवर्नर को इलेक्ट करता है under article 239। Question number 49 की तरफ मूव करते हैं। Who created central advisory committee in UT of J and K and UT of Ladakh for finance, water distribution, electricity distribution. यहाँ पर आपको बताना है कि किसने सेंट्रल एडवर्टाइजमेंट एडवाइजरी कमेटी जो है जे एंड के की यूटी में और लद्दाख की यूटी में फाइनेंस और वाटर डिस्ट्रीब्यूशन और इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए बनाई गई है।
किसने ये बनाई है? Prime minister, president, central government या फिर स्टेट गवर्नमेंट। तो इस सेंट्रल एडवाइजरी कमेटी जो है यूटी ऑफ जे और यूटी ऑफ लद्दाख में ये सेंट्रल गवर्नमेंट नहीं बनाई क्योंकि सेंट्रल एडवाइजर एडवाइजरी कमेटी है। क्वेश्चन नंबर 50 की तरफ मूव करते हैं। हमारा आधा पेपर जो है अभी तक सॉल्व कर हो चुका है। क्वेश्चन नंबर 50 हमारे पास है, seats reserved for government S C S T is and which section tells us about reservation of S C and S T. जो सीट्स रिजर्व रहती हैं गवर्नमेंट की एस सी और एस टीज़ के लिए, और यहाँ पर आपको बताना है कि कौन से सेक्शन में ये रिजर्वेशन जो है एस सी और एस टी की मेंशन की गई है। वन और कितनी यहाँ पर मेंशन की गई है, one third percent of one hundred seven under section 17, one four percent of 83 under section 13, proportional to the population under 14 article 14 6, 33% under section 14। तो यहाँ पर आपको बताना है कौन से सेक्शन में है और कितनी रिजर्वेशन है। तो यहाँ पर इसका सही आंसर है प्रोपोर्शनल है ये पॉपुलेशन के हिसाब से, कितनी पॉपुलेशन है उसके हिसाब से, अंडर 14 6 के हिसाब से। दोस्तों ये हमारे 50 क्वेश्चन हो चुके हैं। अभी मैं यहाँ पर आपको ये फिर से बता देता हूँ कि ये पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा। पीडीएफ के लिए आपको क्या करना है, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। Jobs Creator के नाम से ये टेलीग्राम चैनल है, आप सिंपली सर्च भी कर सकते हैं या फिर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 51 की तरफ। तो दोस्तों ये हमारा अगला सेक्शन आ चुका है JKSSB पटवारी के सॉल्व पेपर में। अगला सेक्शन हमारा रहेगा जो पार्ट वन रहेगा वो रहेगा नॉलेज ऑफ कंप्यूटर्स के ऊपर, जो कि आपको 15 मार्क्स का ये आएगा। कंप्यूटर नॉलेज के बारे में आपको पूछा जाएगा 15 मार्क्स का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको भी। क्वेश्चन नंबर 51 को हम स्टार्ट करेंगे। आप मैक्सिमम क्वेश्चन का सही आंसर देने की कोशिश करेंगे और आखिर में आप बताएंगे कि टोटल 100 में से आपके इस पेपर में कितने मार्क्स आए हैं। क्वेश्चन नंबर 51 आपके पास है, software that are designed to modify the functionality of another piece of software are. तो यहाँ पर आपको बताना है कि ऐसे सॉफ्टवेयर का नाम बताइए जो कि इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है ताकि मॉडिफाई कर सके जो दूसरे सॉफ्टवेयर होते हैं उनकी फंक्शनैलिटी को। Plugins, extensions, both A and B या फिर सर्वर्स। इसका सही आंसर है प्लगइन्स और एक्सटेंशंस दोनों यहाँ पर इस्तेमाल होते हैं मॉडिफाई करने के लिए दूसरे सॉफ्टवेयर की फंक्शनैलिटी को। क्वेश्चन नंबर 52 की तरफ मूव करते हैं। Hard disk is divided into tracks which are further sub divided into. Hard disk को हम ट्रैक्स में डिवाइड करते हैं जो कि फर्दर सब डिवाइडेड होती हैं किसमें, क्लस्टर्स, सेक्टर्स, वेक्टर्स या फिर हेड्स। तो सही आंसर है sectors, B option. Question number 53 की तरफ मूव करते हैं। Which among the following is absent a computer is not complete. यहाँ पर इनमें से कौन सा अगर एब्सेंट होगा तो कंप्यूटर कंप्लीट नहीं माना जाएगा। माउस, डीवीडी, प्रोजेक्टर या फिर यूज़र। सही आंसर है यूज़र ज़रूरी है, तभी जो है कंप्यूटर एक कंप्लीट एक यहाँ पर ऑब्जेक्ट माना जाएगा। क्वेश्चन नंबर 54 की तरफ मूव करते हैं। What is the name of component that used to both read and write data. यहाँ पर आपको बताना है कि ऐसा कंपोनेंट का नाम बताइए कि जो कि रीड और राइट कर सकता है डाटा को। रोम, रैम, हार्ड ड्राइव या फिर फ्लैश मेमोरी। सही आंसर है रैम। क्वेश्चन नंबर 55 की तरफ मूव करते हैं। How is the data stored on the diskette. Diskette में डाटा को कैसे स्टोर किया जाता है? इंक के जरिए, लेजर बल्ब्स के जरिए, मैग्नेटिज्म के जरिए या फिर सर्किट्स के जरिए। डाटा जो स्टोर किया जाता है डिस्केट में वो स्टोर किया जाता है मैग्नेटिज्म के थ्रू। क्वेश्चन नंबर 55 की 56 की तरफ मूव करते हैं। Computer which can perform quadrillion instructions per second is termed as. ऐसा कौन सा कंप्यूटर है जिसमें क्वाड्रिलियन इंस्ट्रक्शंस एक साथ जो है वो परफॉर्म कर सकता है पर सेकेंड। पर सेकेंड के हिसाब से बहुत ज़्यादा उसमें इंस्ट्रक्शंस आ सकती हैं। Super computer, personal computer, PLC या फिर ऑटोमोबाइल। सही आंसर है सुपर कंप्यूटर ही ऐसा काम कर सकता है। ये ऑप्शन इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 57 की तरफ मूव करते हैं। Computer processes data under the control of sets of instructions termed as. यहाँ पर आपको बताना है कि कंप्यूटर जो डाटा को प्रोसेस करता है वो अंडर कंट्रोल करता है, वो ऐसी इंस्ट्रक्शंस का एक सेट होता है जिसको हम क्या कहते हैं? Computer programs, computer data, computer buses या फिर कंप्यूटर इंस्ट्रक्शंस। तो सही आंसर है कंप्यूटर प्रोग्राम्स, ए ऑप्शन इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 58 की तरफ मूव करते हैं। Default pointing device of a laptop is. Default pointing device, pointing device जो होता है जिसे हम पॉइंट आउट करते हैं लैपटॉप में, उसको हम क्या कहते हैं? Optical mouse, sensitive screen, touch pad या फिर टैप पैड। सही आंसर है टच पैड जो होता है हमारे लैपटॉप के ऊपर, उसको हम कहते हैं pointing device, device, default pointing device. Question number 59, which device is used as infrared signals to operate और कंट्रोल अदर डिवाइसेस रिमोटली। यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा ऐसा डिवाइस है जो कि ऐसा यूज़ किया जाता है इंफ्रारेड सिग्नल्स के ज़रिए से यूज़ किया जाता है ताकि वो ऑपरेट कर सके और कंट्रोल कर सके दूसरे डिवाइसेस को, वो कंट्रोल कर सक-, सकता है जो कि दूर होंगे उन डिवाइसेस को, वो डिवाइस जो है पर्टिकुलर डिवाइस वो कंट्रोल करता है थ्रू इंफ्रारेड सिग्नल्स। वो कौन सा डिवाइस होता है? रिमोट कंट्रोल, सेंसर, माउस या फिर टच पैड। बहुत ही सिंपल आंसर है, रिमोट कंट्रोल के जरिए से हम इंफ्रारेड सिग्नल्स के जरिए से हम दूसरे जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उसको हम दूसरे डिवाइस को हम ऑपरेट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 60 की तरफ मूव करते हैं। Which one is not a computer virus. इनमें से कौन सा कंप्यूटर वायरस नहीं है? Trojan horse, logic bomb, McAfee या फिर रेड लॉफ। आपको इसका आंसर बताना है कि मैक, मैक एफ ए जो है ये हमारा एंटीवायरस होता है, ये हमारा फ़ोन्स में भी होता है, लैपटॉप्स में भी होता है। तो ये कंप्यूटर वायरस नहीं है, ये एक एंटीवायरस होता है हमारे इसमें। एंटी थेफ्ट का भी इसमें फंक्शन होता है मैक एफ ए में। तो अब हम यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और पीडीएफ यहाँ पर अगर आपको चाहिए तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जो जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप Jobs Creator के नाम से सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम पे, वहाँ पर आपको ये चैनल मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 61 की तरफ मूव करते हैं। Computer virus program is usually hidden in a, computer virus program कहाँ पे ज़्यादातर हिडन रहता है? ऑपरेटिंग सिस्टम में, एप्लीकेशन प्रोग्राम में, डिस्क ड्राइवर में, या फिर दोनों ए और बी में। सही आंसर है ऑपरेटिंग सिस्टम में भी रहता है और जो एप्लीकेशन प्रोग्राम होता है, एप्लीकेशन होती है उनमें भी ये हाइड कर सकता है। ये कंप्यूटर वायरस प्रोग्राम जो ऑपरेटिंग एक पूरा जो सिस्टम होता है कंप्यूटर में उसमें भी रह सकता है, जो ये एप्लीकेशंस जो होती हैं उसमें भी ये रह सकता है। कंप्यूटर कंप्यूटर का जो अगला क्वेश्चन है हमारा है कंप्यूटर सेक्शन का, question number 62, what is the shortcut key you can press to create a copyright symbol. Copyright symbol create करने के लिए अगर शॉर्टकट की का इस्तेमाल किया जाए तो वो कौन सा की है? Alt plus control plus C, alt plus C, control plus C या फिर control plus shift plus C. तो सही आंसर है alt plus control plus C. यहाँ से हम कॉपीराइट सिंबल हम क्रिएट कर सकते हैं जस्ट अ शॉर्टकट के जरिए। क्वेश्चन नंबर 63 की तरफ, the key F twelve opens a, key F twelve, F twelve की क्या ओपन करता है हमारे कंप्यूटर में? Save as dialog box, save as dialog box open करता है, open dialog box, save dialog box या फिर क्लोज डायलॉग बॉक्स। तो सही आंसर है A option, save as dialog box. Save as dialog box का ये टैब जो है ये ओपन करता है कि एफ ट्वेल्व अगर ये दबाया जाए तो। क्वेश्चन नंबर 64 की तरफ मूव करते हैं, which of the following is not available on the ruler of M S Word screen. M S Word जो हमारा रहता है तो एम एस ऑफिस में ये जो एम एस वर्ड का स्क्रीन अगर देखा जाए तो उसमें रूलर जो रहता है ऊपर में, वहाँ पर इनमें से कौन सा अवेलेबल नहीं रहता है। आपको चार ऑप्शंस दिए गए हैं, tab stop box, left indent, right indent या फिर सेंटर इंडेंट। सही आंसर है हाँ, जो हमारा सेंटर इंडेंट होता है वो यहाँ पर नहीं रहता। डी ऑप्शन इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 65 की तरफ मूव करते हैं। Microsoft PowerPoint is a, Microsoft PowerPoint क्या है? Database program, spreadsheet program, presentation program या फिर वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम। तो माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट जो हमारे पास हमें पता है कि इसमें प्रेजेंटेशन बनाई जाती है, प्रेजेंटेशन प्रोग्राम ये होता है। सी ऑप्शन इसका सही आंसर है।
दोस्तों ये हमारे कंप्यूटर जो सेक्शन था ये हमारा कंप्लीट हो चुका है, ये हमारे 15 मार्क्स का था। अगले सेक्शन की तरफ मूव करते हैं। हमारा अगला सेक्शन हमारा रहेगा मेंटल एबिलिटी एंड रीजनिंग। यहाँ पर मेंटल एबिलिटी एंड रीजनिंग भी आपको 15 मार्क्स का ही रहेगा। तो यहाँ पर आपको नंबर सीरीज का सबसे पहले क्वेश्चन दिया गया है, question number 66, what number should come next in this series. यहाँ पर आपको बताना है कि इन सी सीरीज में अगला नंबर क्या हो सकता है। सीरीज इस प्रकार से है 0, 6, 20, 42, 72 एंड नेक्स्ट नंबर आपको बताना है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 0 से लेकर 6 तक यहाँ पर 6 का डिफरेंस है, 6 से लेकर 20 तक यहाँ पर 14 का डिफरेंस है और उसके बाद 20 से लेकर 42 तक यहाँ पर 22 का डिफरेंस है। 6, 14 और 22, यानी कि 6 में अगर प्लस अगर हम करेंगे 8 तो 14 आएगा, 14 में अगर हम 8 करेंगे तो 22, 22 में अगर 8 करेंगे तो थर्टी, 30 आ जाएगा। तो 42 और 72 के बीच में 30 का डिफरेंस है और 72 में हमें फिर से 30 में ऐड करने पड़ेगा 8, तो 72 प्लस 38 आ जाएगा 110। बहुत ही सिंपल भाषा में मैंने आपको बता दिया, इसका सही आंसर आएगा 110। बहुत ही सिंपल सा आंसर है, इसमें मैंने आपको करके दिखाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिंपल से आपको सॉल्व करा लिया है मैंने। 110 इसका सही आंसर है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन था ये, क्योंकि आपकी जो रीजनिंग रहेगी पटवारी की बहुत ही सिंपल यहाँ पर आपको दी गई है आपके सिलेबस में, तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चंस आपके रीजनिंग के आएंगे। जीके में अगर देखा जाए तो जीके में जो सेक्शंस हैं, जीके के सेक्शंस में थोड़ा सा टफ आपका सेक्शन आ सकता है और मेन जो गेम चेंजर रहेगा आपके लिए वो रहेगा उर्दू सेक्शन, जहाँ पे आपको 50 मार्क्स का आपको पैसेजेस और लेटर राइटिंग जो करनी है वो आपको आएगी और किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक पे आपको 10 मार्क्स का लिखना भी रहेगा, वो आपको आगे मैं बताऊंगा। क्वेश्चन नंबर 67 को आप करते हैं, what number should come next in this series. यहाँ पर आपको बताना है कि इसमें कौन सा नंबर आ सकता है इस सीरीज़ में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सीरीज़ इस प्रकार से 3, 21, 42, 294 और आप, आपको अगला नंबर बताना है। तो यहाँ पर आपको, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पहले यहाँ पर 3 के साथ 7 को मल्टीप्लाई किया गया है, उसके बाद आया है 21, 21 1 को यहाँ पर 2 के साथ मल्टीप्लाई किया गया है, फिर आया है 42, 42 को फिर से 7 के साथ मल्टीप्लाई किया है, वो आया है 294। यहाँ पर अब हमको क्या करना है, ये पैटर्न जो चल रहा है पहले 7 को मल्टीप्लाई करना है और फिर इसके बाद 2 को मल्टीप्लाई करना है। तो यानी कि 294 का हम 2 के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, जहाँ पर यहाँ पर हमें आंसर आ जाएगा 588। यहाँ पर ए ऑप्शन सही आंसर रहेगा। अब अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, question number 68, select the alternative that will replace the question mark in the letter series. तो यहाँ पर ऑल्टरनेटिव आपको चुनना है जो कि रिप्लेस करेगा क्वेश्चन मार्क को लेटर सीरीज में। ये लेटर सीरीज का क्वेश्चन है। टी की अगर कॉरस्पॉन्डिंग देखें तो कप है, वाटर के कॉरस्पॉन्डिंग क्या है, वाटर के कॉरस्पॉन्डिंग है टैंक, ड्रिंक, लिक्विड या वुड। तो वाटर के कॉरस्पॉन्डिंग रहेगा हमेशा से टैंक। टैंक में वाटर हमेशा हम प्रिजर्व करते हैं, टी को हम कप में रखते हैं तो वाटर को हम टैंक में रखते हैं।
क्वेश्चन नंबर 69 की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 69 हमारे पास आ चुका है, select the alternative that will mark the second pair letter series to the first pair given as. तो फर्स्ट पेयर की लेटर सीरीज जो दी गई है उसको आपको सेकंड पेयर की लेटर सीरीज को उसी तरीके से आपको मैच आउट करना है। वर्टेब्रेट फ्रॉग, यानी कि फ्रॉग वर्टेब्रेट है, तो इनवर्टेब्रेट इनमें से कौन सा है, मील वर्म, बेटाइट्स, शार्क या फिर वेल। तो इनमें से वेट, इनवर्टेब्रेट अगर देखा जाए तो इनवर्टेब्रेट्स इसमें से कौन सा है, मील वर्म है, यानी कि इसमें वर्टेब्रल कॉलम जो होती है, बैकबोन जो होती है, इसमें नहीं रहती है। इनवर्टेब्रेट्स और वर्टेब्रेट्स में एनिमल्स को यहाँ पर क्लासीफाई किया है अकॉर्डिंग टू ज़ूलॉजी। तो यहाँ पर जो इनवर्टेब्रेट है वो यहाँ पर मील वर्म रहेगा। क्वेश्चन नंबर 70 की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 70 में यहाँ पर आपको एक कोड दिया गया है, पेपर का कोड रिटर्न किया गया है एस सी टी जी डब्ल्यू, और उसके बाद आपको बताना है कि मदर को हम किस तरीके से कौन से कोड में लिख सकते हैं। अगर P A P E R paper को रिटर्न किया गया एस सी टी जी डब्ल्यू में, यहाँ पर किस तरीके का पैटर्न चल रहा है। यहाँ पर जो पहला अगर लेटर आप देखें, यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पर जो पी वाला लेटर है, तो यहाँ पर जो पी है और यहाँ पर जो एस है, इसमें डिफरेंस कितना है, पी क्यू आर एस, दो का डिफरेंस, क्यू आर और बीच में है क्यू और आर, दो का डिफरेंस है। उसी प्रकार से हमें इसमें भी जो मदर है, मदर में भी जो एम है उसमें हमने टू के डिफरेंस के बाद जो अगला जो लेटर आएगा वो लिखना है। एन एम के बाद आता है एन ओ पी, यहाँ पर अगला आ जाएगा हमारे पास पी। तो पी हमारा यहाँ पर तीन ऑप्शंस में दिया गया है, तो यानी कि ए ऑप्शन जो है पहले कैंसिल आउट हो जाता है, उसके बाद बी सी डी ओ हमारे पास रह गया। तो यहाँ पर पेपर में अगला लेटर है ए, ए में आ जाता है, ए के बाद यहाँ पर दिया गया है सी, यानी कि एक छोड़ के यहाँ पर सी दिया गया, एक लेटर छोड़ के बी और सी को। वैसे यहाँ पर ओ के बाद M N O O P Q, Q आ जाएगा अगला लेटर, तो पी और क्यू यहाँ पर एक सेकेंड इसको हम कर लेते हैं पी क्यू। उसके बाद अगला लेटर है पी, पी को यहाँ पर कोड दिया गया है टी का, यानी कि Q R S, Q R S को छोड़ के तीन लेटर छोड़ के यहाँ पर टी लिखा गया है। वैसे हम टी को अगर देखें तो यहाँ पर मदर में जो टी है, ये वाला टी जो मदर में है, वहाँ पर जो है तीन लेटर्स छोड़ के हमें फिर से लिखना है T U V W W X, X आ जाएगा अगला letter P Q X, P Q X. यहाँ पर तीनों ऑप्शन, यहाँ पर हमारा जो डी ऑप्शन है ये कैंसिल आउट हो जाता है क्योंकि एक्स इसमें नहीं है, बी और सी में को, कोई भी ऑप्शन आ सकता है। तो हम अब करेंगे जो P A P E R, E, E में यहाँ पर दिया गया है जी, एक लेटर छोड़ के, वैसे ही यहाँ पर ई एफ जी, जी यहाँ पर आ जाएगा। हाँ, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो इसी प्रकार से अगर हम देखें तो आंसर हमारा आ जाएगा सी ऑप्शन सही आंसर, सॉरी यहाँ पर जो हमारा आंसर आएगा वो रहेगा B option, P Q X J J T, ये हमारा कोड बन जाएगा मदर के लिए। बी ऑप्शन इसका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 71 की तरफ मूव करते हैं। इसी प्रकार इसमें भी आपको करना है, एक सेटल लैंग्वेज में गैम्बल को कोड किया गया है F B L C K F में, फिर फ्लावर का आपको कोड बताना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि गैम्बल में जो ये कोड दिया गया है F B L C K F, तो यहाँ पर हमें यहाँ पर देख सकते हैं कि एक लेटर पीछे वाला माइनस किया गया है, एक लेटर को जी का पिछला वाला लेटर जो है एफ वो एज अ कोड दिया गया है। ए में का पिछला लेटर जो है, ए का अगला वाला लेटर जो है, पहले जी का पिछला वाला लेटर दिया गया है जो कि एफ है, ए का अगला वाला लेटर बी लिखा गया है, एम का भी पिछला वाला लेटर लिखा है, उसके बाद बी का अगले वाला लेटर लिखा है। इस प्रकार से ये पैटर्न चल रहा है। तो अगर फ्लावर का इसी तरीके से अगर कोड बनाएंगे हम तो आपको आंसर आ जाएगा, सही आंसर रहेगा हमारे पास E M N X T X, यानी कि डी ऑप्शन इसका सही आंसर रहेगा। तो इसी प्रकार से आपको ये क्वेश्चंस कर रहे हैं। अब यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 72 आ जाता है। क्वेश्चन नंबर 72 में आपको क्या पूछा गया है, यहाँ पर पूछा गया है from her house Avantika went 15 kilometre to the north, then she turned west and covered 10 kilometre, then she turn south and covered 5 kilometre, finally turning to east she covered 10 kilometre in which direction from her house. अब आपको बताना कि किस डायरेक्शन में ये हाउस में रहेगी। तो यहाँ पर आपको बताया कि यहाँ पर ऐसी आपको डायरेक्शंस बनानी होती हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ और साउथ की। तो इसी प्रकार से आपने आपको इस प्रकार से इस इन डायरेक्शंस में आपको जो भी इसने मूवमेंट की है उन डायरेक्शन में मूवमेंट करनी है और आखिर में आपको देखना है कि किस तरफ ये पॉइंट आउट कर रही है। तो इसी प्रकार आप करेंगे इस क्वेश्चन को भी। तो दोस्तों यहाँ पर अगर हम आंसर देखें 72 क्वेश्चन का, अगर यहाँ पर ये ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ की डायरेक्शन अगर देख लें तो उसके बाद इसका आंसर जो है नॉर्थ की तरफ ये पॉइंट आउट कर रही होगी। आप खुद से ये सॉल्व कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल सा ये क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 73 का आप इसी प्रकार से इसमें भी ये पूछा गया है कि starting from the point Raju walked 12 kilometre north. सबसे पहले राजू ने नॉर्थ की तरफ मूव किया 12 किलोमीटर, उसके बाद ये उसने राइट की तरफ टर्न लिया और 10 किलोमीटर वो अगेन वो उसके बाद उसने 10 किलोमीटर के बाद फिर से राइट की तरफ टर्न लिया और 12 किलोमीटर उसने चला। उसके बाद यहाँ पर फिर से उसने लेफ़्ट की तरफ, यहाँ पर ही आएगा, then he turn left, left की तरफ वो आएगा और वॉक किया उसने 5 किलोमीटर। उसके बाद how far आपको बताना है कि he is now and in which direction from starting point, कितना डायरेक्शन, कितना जो है डिस्टेंस वो स्टार्टिंग पॉइंट से अभी है, कितने डिस्टेंस पे है और कौन सी डायरेक्शन में ये अभी फॉल करेगा। 27 kilometre towards east, 25 kilometre towards east, 15 kilometre towards east या फिर नन ऑफ the above. तो यहाँ पर आप इसको इजीली सॉल्व कर सकते हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ की डायरेक्शंस बना के वहाँ पर आप ये जो है स्टार्टिंग पॉइंट से आपकी इसकी जो भी मूवमेंट्स रही उसके हिसाब से आप बना सकते हैं। इसका सही आंसर आएगा सी ऑप्शन।
क्वेश्चन नंबर 74 की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 74 बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, यहाँ पर जो क्वेश्चन है यहाँ पर आपको बताया गया है कि ए अगर बी का ब्रदर है, यानी कि ए और बी ब्रदर है, C is D's father, C जो है डी का फादर है, और E is B's mother, E जो है बी की मदर है। अगर ई बी की मदर है तो ई ए की भी मदर रहेगी। उसके बाद यहाँ पर आगे बताया गया है कि A and D are brother, यहाँ पर ए और डी को भी ब्रदर बताया गया है, यानी कि ए बी और डी ये तीनों ब्रदर हैं, इनका फादर है सी और इनकी मदर है ई। तो how is E related C, E कैसे रिलेटेड रहेगी सी के साथ? तो ई अगर मदर है इन सभी की, ए बी और डी की, तो सिंपल सा है कि सी से रिलेटेड होगी, क्योंकि ये इसकी क्या रहेगी, ये वाइफ रहेगी। डी ऑप्शन इसका सही आंसर है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था ये। क्वेश्चन नंबर 75 की तरफ मूव करते हैं। Amit said this girl is the wife of the grandson of my mother, how is Amit related to the girl. तो यहाँ पर आपको बताना है कि एक लड़की यहाँ पर, एक लड़की को देखकर अमित ने बोला है कि ये जो लड़की है ये मेरे, यहाँ पर ये वाइफ है ग्रैंडसन ऑफ my mother, मेरी माँ जो है उसका जो ग्रैंडसन है यानी कि इसका बेटा जो है उसकी वाइफ है। तो कैसे ये रिलेट करेगी अमित के साथ? तो कैसे रिलेट करेगी, वो रहेगी इसकी, वो जो अमित है, अमित इसका फादर इन लॉ रहेगा और ये रहेगी इसकी डॉटर इन लॉ। तो father in law C option इसका सही आंसर आएगा। बहुत ही सिंपल सा ये आंसर इसका है। क्वेश्चन नंबर 76 की तरफ मूव करते हैं। यहाँ पर स्टेटमेंट आपको दिया गया है और कंक्लूजन्स दी गई हैं, उसके हिसाब से आपको बताना है कि कौन सी कंक्लूजन्स सही हैं। स्टेटमेंट यहाँ पर दिया गया है, on a one day cricket match the total runs made by team were 200, out of these 160 were made by spinners. तो यहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया है कि एक दिन में क्रिकेट मैच में टोटल रन्स बनाए गए हैं, एक टीम ने बनाए हैं 200, उसमें से 160 रन्स जो है स्पिनर्स ने बनाए हैं। तो कंक्लूजन यहाँ पर दिया गया है इस प्रकार से कि 80% of the team consist of spinner, या फिर the opening batsman were spinners, opening batsman spinners थे, या फिर 80% of the team consist of spinner. यहाँ पर बताने कि कौन सा स्टेटमेंट थी। Only conclusion 1 follows, only only conclusion 2 follows, neither 1 और 2 फॉलोज, या फिर आइदर 1 और 2 फॉलोज। तो यहाँ पर सही ऑप्शन है, ना ही पहला स्टेटमेंट से हम कह सकते हैं कि पहला स्टेटमेंट सही है, ना ही दूसरे स्टेटमेंट को हम, जो कंक्लूजन है, सॉरी जो दोनों कंक्लूजन है उन उनसे हम ये नहीं कह सकते कि ये सही है और ये in regard of the statement है। तो दोनों यहाँ पर गलत रहेंगे, नाइदर वन और नॉर टू। सी ऑप्शन इसका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 77 की तरफ मूव करते हैं। क्वेश्चन नंबर 77 हमारे पास स्टेटमेंट दिया गया है, the old order changed changed yielding place to new. Old order जो था वो नए जो यील्डिंग प्लेस में वो चेंज हो चुका है। यहाँ पर कंक्लूजन दिया गया है change is the law of nature या फिर discard old ideas because they are old. तो कौन सा कंक्लूजन यहाँ पर सही रहेगा? On conclusion one, on conclusion two, either one और टू या फिर नाइदर वन नॉर टू। तो यहाँ पर सिर्फ पहला कंक्लूजन है कि चेंज जो होता है लॉ ऑफ नेचर है वो फॉलो करेगा। क्वेश्चन नंबर 78 की तरफ मूव करते हैं। Odometer is a is to mileage as compass is to. Odometer अगर माइलेज के लिए हम इस्तेमाल करते हैं तो कंपास को हम किसके लिए करते हैं? तो ये उल्टा दिया गया है। तो अगर ओडोमीटर को हम माइलेज के लिए करते हैं तो कंपास को हम किस लिए करते हैं? तो कंपास को हम हमेशा डायरेक्शंस के लिए ये इस्तेमाल करते हैं। क्वेश्चन नंबर 79 की तरफ मूव करते हैं। Look at this series and answer the question. यहाँ पर जो ये सीरीज दी गई है eight twenty eight eight twenty eight eight, तो आगे वाला यहाँ पर आपको बताना कि क्या नंबर रहेगा, six twenty nine thirty two या फिर थर्टी फोर। तो यहाँ पर सही आंसर है थर्टी फोर, क्योंकि आप देख सकते हैं कि एट जो पहला, तीसरा और पांचवा नंबर है ये कॉमन है, पर दूसरा और चौथा नंबर में जो डिफरेंस वो सिक्स का है। तो अगला जो सेवन्थ नंबर रहेगा, सिक्स्थ नंबर जो रहेगा वो सिक्स प्लस हो जाएगा उसमें एट ट्वेंटी एट में, तो थर्टी फोर हमारा आ जाएगा। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था ये। क्वेश्चन नंबर एटी की तरफ मूव करते हैं। Pointing to a photograph a man said she is the only daughter of my grandfather's only son, how is the girl related to that man. तो यहाँ पर भी पूछा गया है कि एक फोटोग्राफ को देखकर एक आदमी है उसने ये कहा कि she is the only daughter of my grandfather's only son, यानी कि ये जो लड़की है जो दिख रही है वो मेरे ग्रैंडफादर का जो बेटा है, एक ही बेटा है उनका, यानी उस लड़के का जो मैन है उसका बाप, उसकी एक ही बेटी है, तो यानी कि वो उसकी क्या लगेगी, तो वो, वो उसकी फादर, ब्रदर, सिस्टर या फिर मदर, तो वो उसकी सिस्टर रहेगी। तो ये हमारा मेंटल एबिलिटी एंड रीजनिंग का सेक्शन भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। अब हमारा आखिरी सेक्शन है जनरल इंग्लिश। जनरल इंग्लिश का सेक्शन रहेगा हमारा ट्वेंटी मार्क्स का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा जनरल इंग्लिश का भी ये सेक्शन। यह हमारा आखिरी सेक्शन रहेगा इस पेपर में। उसके बाद हम जो अगला सेक्शन जो पार्ट टू रहेगा वो रहेगा फिफ्टी मार्क्स का, जो कि मैं उर्दू मेनली उसमें कंप्राइज होगा। दोस्तों जनरल इंग्लिश का जो है हमारा सेक्शन है उसका हमारा पहला सेक्शन, हम पहला क्वेश्चन हमारे स्क्रीन के ऊपर है। Question number eighty one, I am sorry the house is not available any longer, it dash to a timber tycoon. तो यहाँ पर आपको फिल इन the blanks भरने हैं। तो यहाँ पर आपको ग्रामर का भी ध्यान रखना है, उसके हिसाब से टेंसेस का इस्तेमाल करके यहाँ पर फिल इन the blanks को भरना है।
It dash to a timber tycoon was being sold, will be sold, is sold या फिर हैज़ बीन सोल्ड। तो सही आंसर जो है इसका रहेगा कि I am sorry, the house is not available any longer, it has been sold to a timber tycoon, यानी कि डी ऑप्शन इसका सही आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 82 की तरफ मूव करते हैं। Playing they in our ground the cricket, ये एक जम्बल्ड यहाँ पर सेंटेंस है, इसको आपने एक अच्छे सेंटेंस में, आपको मीनिंगफुल सेंटेंस में बनाना है। यहाँ पर चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, इनमें से आपको चुनना है कौन सा है। वीडियो को पॉज कर सकते हैं आप, चारों ऑप्शंस को पढ़ लीजिए। सही आंसर है इसका they are playing cricket in the ground, ये सही एक मीनिंगफुल सेंटेंस बन जाएगा। अ, यहाँ पर बी ऑप्शन इसका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 83 की तरफ मूव करते हैं। The Indian Express says we shall issue a astrology section in our Thursday's paper. तो यहाँ पर, अ, इंडियन एक्सप्रेस यहाँ पर ये कह रहा है कि हम एस्ट्रोलॉजी सेक्शन हमें इशू करना चाहिए थर्सडे के पेपर में। तो इसको हम किस प्रकार से, अ, लिख सकते हैं, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट स्पीच में कर सकते हैं, डायरेक्ट से इनडायरेक्ट स्पीच में आपको करना है। तो ऑप्शंस आप पढ़ लीजिए, चारों ऑप्शंस आपके सामने हैं, स्क्रीन के ऊपर है। वीडियो को पॉज कर लीजिए, इतना टाइम मेरे पास नहीं है हर एक ऑप्शन को पढ़ने का, तो यहाँ पर आप वीडियो को पॉज करके पढ़ लीजिए। सही आंसर इसका है the Indian Express says that it will issue astrology section in its Thursday paper. सही आंसर ये है। क्वेश्चन नंबर 84 की तरफ मूव करते हैं। This dress suits her style, she definitely like it. तो यहाँ पर कौन सा मॉडल यहाँ पर आएगा, कैन, कुड, विल या मे। तो यहाँ पर आएगा will. The dress suits her style, she will definitely like it. Question number 85 की तरफ मूव करते हैं। We wanted caught caught some fish, we wanted caught some fish but we only caught dash octopus. A an the none of the above. यहाँ पर आर्टिकल आपको लगाना है कि कौन सा आर्टिकल यहाँ पर आएगा। सही आंसर आएगा कॉट एन ऑक्टोपस। 86 में हमारे पास क्वेश्चन जो आ चुका है, they left early, they left early ये क्या है, noun clause, declarative clause, adjective clause या फिर एडवर्ब क्लॉज। तो दे लेफ्ट अर्ली ये हमारे पास है, यहाँ पर ये डिक्लेयर कर चुका है, डिक्लेरेटिव क्लॉज हमारे पास ये रहता है, दे लेफ्ट अर्ली। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, question number 87, guess the synonym. Synonym guess करना है आपको स्टम्बलिंग ब्लॉक। स्टम्बलिंग ब्लॉक का साइनोनियम क्या रहेगा, यानी कि सिमिलर मीनिंग का क्या रहेगा स्टम्बलिंग ब्लॉक से रिलेटेड अगर देखा जाए तो इसका मतलब अगर देखा जाए तो आर्ग्यूमेंट, फ्रस्ट्रेशन, हर्डल या फिर फॉल आउट। तो स्टम्बलिंग ब्लॉक का जो साइनोनियम है वो रहेगा हर्डल। हर्डल को हम स्टम्बलिंग ब्लॉक इसको साइनोनियम मान सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 88 की तरफ मूव करते हैं। गेस the अंटोनियम। अंटोनियम यहाँ पर आपको बताना है। टेरिबल का अंटोनियम क्या रहेगा, सूदिंग, फ्राइटनिंग, स्कैरिंग या फिर डिलेक्टेबल। तो टेरिबल का मैंने आपको बताया कि हमेशा से यहाँ पर इसका उल्टा रहेगा, यानी कि सूदिंग इसका सही आंसर रहेगा, ए ऑप्शन इसका सही आंसर रहेगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें, अगर वीडियो आपको पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक भी कर सकते हैं, और अगर पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। Jobs Creator के नाम से ये चैनल टेलीग्राम पर है और लिंक आपको इस चैनल का डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा टेलीग्राम का, वहाँ से आपको हर एक मॉक टेस्ट की पीडीएफ मिल जाएगी। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 89 की तरफ। इडियम्स यहाँ पर आपको सॉल्व करने हैं। To keeps one's temper, to keeps one's temper का मतलब क्या है? To become hungry, to be in good mood, to preserve someone energy, या फिर नन ऑफ the above. दोस्तों यहाँ पर जो, जो ये टू कीप वंस टेम्पर, यहाँ पर इसका अगर मीनिंग देखा जाए तो यहाँ पर अपना आपा ना खोना, अपना जो गुस्सा है उसको कंट्रोल में रखना। तो यहाँ पर जो ये तीनों ऑप्शन है बिल्कुल यहाँ पर इसको मैच नहीं कर रहे हैं, to become hungry, to be in good mood, to preserve someone energy. तो यहाँ पर नन ऑफ the above यानी कि डी ऑप्शन इसका सही आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर 90, यहाँ पर फ्रेज दिया गया है आपको, यहाँ पर आपको बताना है we always play football after work, which is propose, which is prepositional phrase. इनमें से आपको बताना है कि प्रीपोजिशनल फ्रेज कौन सा है। We always play football after work, always play football, after football, either A or B या फिर नाइदर ए और नाइदर बी। तो आफ्टर, uh, जो वर्क आएगा यहाँ पर, यहाँ पर प्रीपोजिशनल फ्रेज यानी कि इसका आंसर है कोई भी नहीं आएगा इसका answer, neither A nor B. Question number 91 की तरफ मूव करते हैं। The local team scored 3 goals dash the first half of the match. यहाँ पर आपको प्रीपोजिशन से फिल आउट करना है। The local team scored 3 goals in the first half of the match. B option इसका सही आंसर है। बहुत ही सिंपल से क्वेश्चंस हैं आपके, इंग्लिश के क्वेश्चंस भी इसी प्रकार से रहेंगे क्योंकि आर्टिकल्स, प्रपोजिशंस, इडियम्स, फ्रेजेस यही आपके सिलेबस में है। तो क्वेश्चन नंबर 92 की तरफ मूव करते हैं। Many species of insects were wiped dash when the jungle was cleared. तो many species of insects were wiped out when the jungle was cleared, यानी कि डी ऑप्शन इसका सही आंसर आएगा। क्वेश्चन नंबर 93 की तरफ मूव करते हैं। The house dash by my father, house built, was built, was build या फिर हैज बिल्ट। The यहाँ पर आ जाएगा दिस हाउस वाज बिल्ट, यानी कि बी ऑप्शन इसका आएगा by my father, this house was built by my father. Question number 94 की तरफ मूव करते हैं। Priyanka has solved the issue, Priyanka ने इशू को सॉल्व कर लिया है। इसको अगर हम दूसरी स्पीच में लिखें तो कैसे लिखेंगे? The issue has been solved by the Priyanka, the issue is solved by Priyanka, issue have been solved by Priyanka या फिर issue had been solved by Priyanka. तो यहाँ पर सही आंसर आएगा the issue has been solved by Priyanka.
यानी कि इसका सही आंसर है A option. Question number 95 की तरफ मूव करते हैं। He had composed a song. तो यहाँ पर आपको बताना है कि ही उसने क्या है, एक सॉन्ग को कंपोज किया, उसको आपको चेंज करना है, वॉइस चेंज इसकी करनी है। तो a song has been composed by him, a song has composed by him, a song had been composed by him, या फिर a song had composed by him. A song had been composed by him आएगा क्योंकि ये पास्ट में बताया गया है। यानी कि इसका सही आंसर जो है ए ऑप्शन, इसका भी सही आंसर है a song has been composed by him. Question number 96 की तरफ मूव करते हैं। I have got a dash reserved in Delhi main. I have got a dash berth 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 none of the above. तो यहाँ पर कौन सा इसका सही आंसर रहेगा? सही आंसर आ जाएगा berth, B E R T H. I have got a berth reserved in a Delhi metro या दिल्ली ट्रेन में, ये बता सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 97 का यहाँ पर क्वेश्चन जो पूछा गया है, what is the clear homophone of altar. Altar का होमोफोन क्या है? अल्टर, अल्टर, अल्टर या फिर नन ऑफ the above, यानी कि जो आपको बताना है कि सिमिलर टाइप की वॉइस में प्रोनाउंसिएशन इसकी होती है अल्टर की, तो सही आंसर है C option altar. Question number 98 की तरफ मूव करते हैं। When the little boy grabbed the lizard's dash tail broke off in dash hands. तो दो यहाँ पर फिल इन the blanks दिए गए, उनको आपको फिल आउट करना है। तो सही आंसर जो है यहाँ पर ऑप्शंस में जो आपको दिख रहा है, सही आंसर है इट्स और हिज, यानी कि when the little boy grabbed the lizards its tail broke off in his hands. तो यहाँ पर इट्स और हिज, यानी कि पहला ऑप्शन सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 99 की तरफ मूव करते हैं। The old woman lived alone with dash to look after dash. तो ओल्ड वुमेन किसके साथ अकेले रहती है? With dash to look after dash. तो with no one to look after her. Old women किसी के साथ नहीं रहे ताकि वो अपने आप पे ध्यान दे सके, यानी कि यहाँ पर सही ऑप्शन है सी। क्वेश्चन नंबर 100, हमारा जो ये पार्ट वन है, पार्ट वन का आखिरी क्वेश्चन आ चुका है। गेस the antonym. यहाँ पर एंटोनियम बताना है फोरमोस्ट का, तो क्या आएगा इसका एंटोनियम? हैंड मोस्ट, अनइम्पोर्टेंट, डिस्पोज्ड या फिर मैच्योर। तो फोरमोस्ट का सबसे अगर देखा जाए सही आंसर इसमें आ जाएगा अनइम्पोर्टेंट। अनइम्पोर्टेंट इसका एंटोनियम है फोरमोस्ट का। तो दोस्तों ये थे हमारे 100 questions of part one of JKSSB Patwari solved paper. Patwari का ये जो रिसेंटली अभी पोस्ट निकली है उसका ये सॉल्व्ड पेपर था। ये हमारा पार्ट वन ही इस मॉक टेस्ट में रहेगा। आपको पता है कि जो अगला सेक्शन जो आपका रहेगा वो रहेगा रीडिंग सेक्शन। रीडिंग सेक्शन में आपको 20 मार्क्स का आपको रीड करना है। इसमें एक पैसेज आपको दिया जाएगा, उसके बाद आपको उस पैसेज के हिसाब से उर्दू में दिया जाएगा और उस उस पैसेज में से आपको आंसर देने हैं।
वन हंड्रेड वन से लेकर वन हंड्रेड ट्वेंटी तक ये आपके क्वेश्चंस रहेंगे, उसके हिसाब से आपको आंसर देना है पैसेजेस का। उसके बाद आपका राइटिंग सेक्शन है वो थर्टी मार्क्स का रहेगा। आपको लिखने का जो सेक्शन जो है वो थर्टी मार्क्स का रहेगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, एक सबसे पहले लेटर राइटिंग करनी है, लेटर आपको उर्दू में लिखनी पड़ेगी। उसके बाद English passage to Urdu, English passage को आपको उर्दू में उसका जो भी सम बनता है, सार बनता है, उसको आपको उर्दू उर्दू में लिखना है। उसके बाद ऐसे आपको किसी भी करंट टॉपिक के ऊपर लिखने के लिए आ सकता है, तो आपको बेसिक नॉलेज जो है उर्दू की भी होनी चाहिए। तो टेन टेन मार्क्स की ये हो जाएंगे thirty letter writing, English passage to Urdu और एसे ऑन करंट टॉपिक, ये टेन टेन मार्क्स के आएंगे। और और रीडिंग सेक्शन आपका ट्वेंटी मार्क्स का रहेगा उर्दू पैसेज के ऊपर। तो ये आपका वन फिफ्टी मार्क्स का पूरा ये जो JKSSB पटवारी का पेपर है वो बन जाता है। तो वन फिफ्टी में से आपको अगर हंड्रेड प्लस अगर आप स्कोर कर पाएंगे तो तभी आपका जो है चांस बन सकता है। और गेम चेंजर जो यहाँ पर उर्दू सेक्शन है उसमें से अगर मैक्सिमम आप सॉल्व कर सकते हैं तो, क्योंकि यहाँ पर आपको क्या है कि थर्टी थ्री परसेंट मार्क्स तो सॉल्व मार्क्स तो लाने ही पड़ेंगे उर्दू सेक्शन में, और जो पार्ट वन है वहाँ पर आपको फोर्टी परसेंट ओपन मेरिट के लिए लाने ही पड़ेंगे मार्क्स। उसके बाद आपका ये मेरिट बनेगा। फोर्टी परसेंट और थर्टी थ्री परसेंट अगर मिलाया जाए तो यानी कि दोनों में आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स तो लाने ही पड़ेंगे, यानी कि हंड्रेड से अबव अगर आपके मार्क्स रहेंगे तो मैक्सिमम चांस आपके बनते हैं। वन ट्वेंटी से लेकर वन हंड्रेड तक आपका मैक्सिमम जो है चांस बन सकता है। तो I hope ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये पीडीएफ आपको चाहिए तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, टेलीग्राम चैनल पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा। तो फिलहाल ये जो JKSSB का सॉल्व्ड पेपर था, अगर वीडियो आपको पसंद आई है, पटवारी की जो सॉल्व्ड पेपर है पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लीजिए। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।